भारत भूटान सीमा स्थित चामूर्ची ग्राम पंचायत के चूना भट्टी चाय बागान में सरकारी प्राइमरी स्कूल का जर्जर हालत है, जहां एक तरफ आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष पर देश अमृत उत्सव मना रहा है, वहां चुनाभट्टी चाय बागान बानरहाट थाना अंतर्गत इस प्राइमरी स्कूल का काफ़ी जर्जर स्थिति देखने को मिल रहा है।
अभी तो थोड़ा बारिश अभी शुरू हुआ है। होगा तो पूरा मैंने पैर रखने के लिए जगह नहीं होगा हम लोग को। माने हम लोग को उछल उछल के जाना पड़ेगा क्लास में ऐसा होता है।
यहाँ के बच्चे गंदगी और टूटे हुए बाथरूम और गंदे बाथरूम में शौच करने को हैं मजबूर। स्कूल के छत से पानी टपकता है एवं स्कूल के क्लास के भीतर से आसमान आप देख सकते हैं। तो देखते रहिए NEI DOOARS NEWS, YouTube Facebook पर लाइक और सब्सक्राइब करें।
आज़ादी के अमृत महोत्सव हम लोग मना रहे हैं। आज़ादी के 75वां वर्ष की अमृत महोत्सव मनाई जा रही है और आज भी हमारे इस हमारे देश के हमारे पश्चिम बंगाल बानरहाट थाना अंतर्गत चामूर्ची ग्राम पंचायत के चुनाभट्टी चाय बागान स्थित एक सरकारी प्राइमरी स्कूल का दुर्दशा अगर आप देखेंगे तो कहेंगे कि शिक्षा की स्थिति कहाँ है। हम लोग 75वां आज़ादी का अमृत उत्सव मना रहे हैं, लेकिन बच्चों के लिए आज भी स्कूल की काफ़ी दयनीय स्थिति है। आइए मैं दिखाता हूँ स्कूल का क्या हाल।
चुना भट्टी।
प्राइमरी स्कूल के अ, हम लोग आए हुए हैं अंदर। यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर <clears throat> शुरुआत होती है, हम लोगों को अभी स्कूल चल रहा है। ए, एक बार उधर दिखाइएगा, वो देखिए वहाँ स्कूल चल रहे हैं, बच्चे वहाँ स्कूल क्लास कर रहे हैं बाहर में। और ये स्कूल के भीतर यहाँ देखिए गोबर, जैसे सीढ़ी पर ऊपर हम चढ़े हैं गोबर से शुरुआत होती है इसकी, और यहाँ भी गोबर है। और आगे और हम दिखाना चाहेंगे स्कूल प्रांगण के भीतर जब आप आएंगे तो देखेंगे कि स्कूल यह, आज़ादी के 75वें वर्ष पर पहुंची है। और स्कूल का छत का ये हाल देखिए, जगह-जगह यहाँ पे छत, स्कूल के छत हम देख सकते हैं, ये छत टूटे हुए हैं। यहाँ पे देखिए बरसात का सीजन आ गया है, लेकिन यहाँ देखिए ये छत की स्थिति कैसी है। देख सकते हैं हम स्कूल का ये क्लासरूम है और स्कूल के क्लासरूम का ये दुर्दशा है, यहाँ पर बता नहीं सकते। चूना भट्टी चाय बागान का ये प्राइमरी स्कूल है। यहाँ छत की ये स्थिति देखकर ऐसा लगता है कि हम लोग आज भी गुलामी की ज़िंदगी जी रहे हैं या आज़ादी की, यह समझ में नहीं आ रहे हैं। यहाँ कुछ आप टूटे फूटे बेंच भी दिखाई देंगे।
और स्थिति आप स्कूल का देख सकते हैं। ऐसे ही क्लासरूम में बच्चे यहाँ के पढ़ने को लेकर मजबूर हैं। यह भयावह स्थिति यहाँ चामूर्ची ग्राम पंचायत के चुनाभट्टी चाय बागान स्थित प्राइमरी स्कूल का है। यहाँ बहुत सारे स्थानीय लोग भी आए हैं। स्थानीय लोगों से भी मैं जानना चाहूँगा कि ये स्थिति कितने दिनों से है और क्या ये हाल है। तो अभी मैं एक दूसरे रूम में चलता हूँ, दर्शकों देखते हैं दूसरे रूम का क्या हाल चाल है। ये देख रहे हैं, ये चुनाभट्टी चाय बागान का फैक्ट्री है। सामने से भूटान के लिए रोड निकली है और ये आपका स्कूल का बाहरी हिस्सा है, बरामदा है। और यहाँ पर देखिए ये साफ़ सफाई का भी कोई ध्यान नहीं है। और यही इसी जगह पर यहाँ पर बच्चों के लिए खाना बनाया जाता है। और यहाँ भी आप देख सकते हैं ये स्कूल की बदहाली का आलम। अभी हम दिखाएंगे कि स्कूल के बाथरूम का क्या स्थिति है। देख सकते हैं खिड़की जगह जगह टूटे हुए हैं। और ये स्कूल का हम आए हैं बाथरूम में। ये बाथरूम की स्थिति देखिए, यहाँ पर भी गोबर से शुरुआत हो रहा है। ये स्थिति है। बच्चे यहाँ शौच करने आते हैं, बच्चियाँ और बच्चे। और ये बाथरूम का स्थिति है। देखिए खिड़की टूटा हुआ है और ये स्थिति है। यहाँ पर ये बाथरूम है, ये टॉयलेट रूम है। टॉयलेट रूम आप देख सकते हैं कितने गंदगी से भरा हुआ है। यहाँ पर बच्चे बच्चियाँ शौच करने आते हैं और ये स्थिति है। तो देखकर हमें नहीं लगता कि हम आज़ादी के अमृत उत्सव मना रहे हैं या फिर हम खुद से मजाक कर रहे हैं। हम यही कहना चाहेंगे कि इस दृश्य को देखते हुए आज यह साबित हो गया कि यहाँ पर आज भी प्रशासनिक अधिकारियों के आंखों पर पट्टी है। ये आज़ादी के अमृत उत्सव 75वां वर्ष चल रहा है, पूरा देश अमृत उत्सव मना रहा है, लेकिन बानरहाट थाना अंतर्गत चुनाभट्टी चाय बागान का ये सरकारी प्राइमरी स्कूल की स्थिति हमें देखकर ऐसा नहीं लगता कि हम आज भी इस आज़ादी को जीने के लायक हैं। आप देखिए यहाँ पर स्थिति है स्कूल का। ये स्कूल का कक्षा, यहाँ पर एक और हम कक्षे में आ रहे हैं। यहाँ देखिए ये कक्षा है, यहाँ स्थिति क्या है। और यहाँ देखिए खुले में बच्चे पढ़ रहे हैं, बच्चे एक्सरसाइज कर रहे हैं, शिक्षक शिक्षिकाएं बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और ये स्कूल का ग्राउंड है, इस ग्राउंड में कहीं भी बाउंड्री नहीं है, बिना बाउंड्री का ये स्कूल है। जो दिखा सकते हैं हम कि बाउंड्री आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कूल में कहीं भी बाउंड्री नहीं है।
और ये स्थिति है, अभी बरसात की शुरुआत हुई है और स्कूल के बरामदे में इस तरह से पानी जमना शुरू हो गया है। स्कूल की स्थिति देखने लायक है कि किस स्थिति में बच्चे यहाँ पर पढ़ते हैं। हालांकि बच्चे तो नौनिहाल होते हैं, बच्चे तो भगवान के रूप होते हैं और यही हमारे देश के भविष्य हैं और इन्हीं से हमारी देश की उन्नति और संस्कृति जुड़ी हुई है। तो आइए दोस्तों, यहाँ के स्थानीय कुछ लोगों से बातचीत करते हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव पर हम लोग देखें स्कूल की क्या स्थिति है। मैं स्थानीय यहाँ के कुछ प्रतिनिधियों से बातचीत करना चाहूँगा। अगर कोई शिक्षक कुछ बोलना चाहेंगे, आप बोलना चाहेंगे सर? आइए। तो ये स्कूल के शिक्षक है, इधर आइए सर। आ, क्या नाम हुआ आपका सर?
कुंदन तमांग।
जी, क्या नाम है?
कुंदन तमांग।
अच्छा तमांग जी, ये बदहाली कितने दिनों से स्कूल की इस तरह से बदहाली है?
ये तो काफ़ी दिनों से है, ये लॉकडाउन से पहले भी ऐसा अवस्था था, लेकिन लॉकडाउन के पीरियड में जो अभी हम लोग लॉकडाउन के बाद जो स्कूल खुला तो उसका बस जो दयनीय अवस्था है, माने इसके माने ऐसा अवस्था है कि हम लोग अंदर में पढ़ा नहीं सकते और जो हाइजीनिक जो होना चाहिए था, जो ऐसा प्रॉब्लम है बहुत सारा है कि नहीं?
जैसे टॉयलेट का स्थिति काफ़ी गंदा देखा था, तो इस सफाई वगैरह के लिए स्कूल के लिए कोई प्रशासनिक अधिकारी कभी देखने आते हैं कि नहीं आते हैं?
बहुत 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 ही ख़राब है। अभी तक तो नहीं आया, जब से स्कूल खुला है अभी तक तो नहीं आया है।
इस बार कोरोना काल के बाद में जो स्कूल खुली है तब से कोई प्रशासनिक अधिकारी नहीं आए हैं।
अभी तक तो नहीं आया है।
सर, आप किस विषय को पढ़ाते हैं यहाँ पर इस प्राइमरी स्कूल में?
एक्चुअली हम लोग को तो अपॉइंट माने ऑल सब्जेक्ट को लेकर होता है, तो हम लोग तो सभी क्लास को ही पढ़ाते हैं, सभी सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं।
तो जैसे बरसात अभी शुरुआत हुई है, अभी भी बादल छाया हुआ है, दो तीन दिन से लगातार बारिश भी हो रहा है, तो आप लोग बच्चों को बाहर पढ़ा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
बरसात के दिनों में तो जिस तरह से छत पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है, टूट गया है, जगह जगह आपको बड़े बड़े मतलब ऊपर है ही नहीं छत, तो वहाँ पे कैसे बच्चों को पढ़ाते हैं आप लोग?
ये तो बहुत आप लोग का भी अभी दर्शन हो चुका है हम लोग का स्कूल का अवस्था को। हम लोग का स्कूल 1940 में ये बना हुआ है और जब से बना है तब से हम लोग, और 2006 में हम लोग का अपॉइंट हुआ है, तब से तो न्यू कंस्ट्रक्शन का यहाँ कोई बात भी नहीं हुआ है। अभी 1940 स्कूल्स का है, चालीस का स्कूल है, चालीस का।
1940 यानी कि 1940 का ये स्कूल है। 1940 के स्कूल का ये सरकारी स्कूल है, राज्य सरकार के अंदर में आती है।
हम्म।
और ये स्थिति है, कोई प्रशासनिक अधिकारी वगैरह को आप लोगों ने किसी तरह से अप्रोच किया था कि इसका ठीक हो?
बहुत बार लिख के दिए हैं, बहुत बार। पहले हम लोग का माने श्री धन बहादुर जी थे, तो रिसेंटली जून महीना में रिटायरमेंट हुए, उनके हाथों से बहुत बार हम लोगों ने अपील किए थे, तो अभी तक तो ऐसा कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिला है।
हम्म।
और बीच में थ्रू the BDO office से हम लोग को कुछ एक इन्फॉर्मेशन मिला है कि यहाँ पर होने का, लेकिन अभी तक तो हुआ नहीं। और जितना जल्दी हो सके तो अच्छा होता, क्योंकि बारिश चालू हो चुकी है और जिस तरह का अवस्था है।
लगातार तीन दिनों से जो बारिश हो रही है, इससे कितना प्रॉब्लम हो रहा है?
हाँ हाँ। बहुत बहुत सारा, जिसके कारण से हम लोग अंदर पढ़ा नहीं पा रहे, जैसे गंदगी फैली हुई है। दरवाज़ा खिड़की का अवस्था बहुत ही ख़राब है, जिसके कारण से गाय बकरी अंदर घुसने का बहुत मलमूत्र कर देता है। तो जिसके कारण आज हम लोग बाहर बच्चों को पढ़ा रहे हैं अभी। तो बाहर अभी जिस तरह से पूर्ण तरीके से पढ़ा नहीं पा रहे तो थोड़ा इंटरटेन करा के हम लोग बच्चों लोग एक्सरसाइज भी करा रहे हैं अभी।
और ये बच्चों के लिए जो मिड डे मील वगैरह का होता है, अभी तो स्कूल में बनना शुरू हो गया, पहले घर में दिया जाता था।
हम्म हम्म, हम्म।
तो स्थिति मैं किचन का देखा, वहाँ पे काफ़ी गंदगी था, टॉयलेट के बगल में किचन है, और इस तरह से किस तरह से मिड डे मील वगैरह का काम हो रहा है, बहुत ही दिक्कत से हो रहा होगा।
गंदगी है बहुत ही बहुत ही। इसमें कोई माने कोई शब्द नहीं है यहाँ पर कोई एक्सप्लेन करने का, जो हम लोग झेल रहे हैं अभी।
आप सर कहाँ से हैं?
हम लोग तो यही यहीं के हैं हम लोग।
यहीं से हैं आप। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। तो देख सकते हैं मित्रों, आज जो स्कूल की जो ये परिस्थिति है, स्कूल की परिस्थिति के विषय में यहाँ के शिक्षक बताए, और यहाँ पे मैडम भी हैं, ये भी पढ़ाती हैं। आप कुछ बोलना चाहेंगे मैडम?
दो चार बात बोल सकते हैं।
मैडम, ये स्कूल का जो स्थिति है, इसके विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
स्थिति तो बहुत ख़राब है अभी, माने अभी तो थोड़ा बारिश अभी शुरू हुआ है, लेकिन और जब ज़्यादा बारिश होगा तो पूरा माने पैर रखने के लिए जगह नहीं होगा हम लोग को। माने हम लोग को उछल उछल के जाना पड़ेगा क्लास में, ऐसा होता है। इतना गोबर होगा, गाय का पैखाना सब होगा पूरा, ऐसा हालत होता है।
आपका क्या नाम है?
सीमा टोप्पो यहीं के चुनाभट्टी।
कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये आ, मतलब जब से ये स्कूल आप में कितने दिन हुआ गया आप, आपको स्कूल में पढ़ाते हुए?
अभी हम लोग टू थाउजेंड सिक्स का है ज्वाइनिंग,
2006 का है। मोटा मोटी आपका यहाँ 16 वर्षों से आप पढ़ा रही हैं।
सोलह वर्ष से हाँ।
16 वर्षों से कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है।
कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है ये वाला जो ये जो नया है, नया कंस्ट्रक्शन हुआ है, ये हेड टीचर का ऑफिस है।
ये एक बना हुआ है। अच्छा, टीचर के ऑफिस का खाली कंस्ट्रक्शन हुआ है, बच्चों को पढ़ाई वाले जगह का?
और हाँ बच्चों का पढ़ाई वाला का नहीं हुआ है अभी। इसका शायद इसका दिया था न्यू जो सर है, पहले का तो रिटायरमेंट हो चुका है श्री धन बहादुर जी जी।
हाँ,
उसके बाद अभी हम लोग का जो सलीम सर हैं, एमडी सलीम सर, वो भी बीडीओ ऑफिस से शायद कुछ हुआ है पास बोल के बोल रहे हैं, लेकिन बीडीओ ऑफिस में ही आया है पैसा बोल के बोल रहे हैं।
लेकिन वो ज़मीन पर अभी तक
लेकिन वो देखने के लिए भी आया था यहाँ पर, वो लोग शायद बनाएंगे कुछ बोल के सब कुछ करके।
कितना दिन पहले की बात है ये?
आ, शायद अभी दो हफ्ता हो गया होगा, दो सप्ताह पहले आके सब देख उख के भी चला गए हैं, लेकिन काम होगा बोल रहे हैं, लेकिन अभी शायद पैसा डायरेक्ट बीडीओ ऑफिस में ही आया है रिपेयरिंग के लिए।
उसके बाद कोई नहीं आया। तो ये बता रही हैं, ये शिक्षिका हैं इसी स्कूल की, बता रही हैं कि रिपेयर के लिए कुछ पैसे आए हुए हैं वीडियो कार्यालय के माध्यम से, लेकिन दो सप्ताह पहले कुछ इंक्वायरी यहाँ पर आया था, लेकिन उसके बाद में अभी तक कोई नहीं आए हैं। मैं स्थानीय कुछ लोगों से बातचीत करना चाहूँगा। यहाँ के एक जनप्रतिनिधि है और ये
साधारण मेंबर लेके बैठे हुए हैं।
अच्छा, आप साधारण मेंबर लेके अभी कोई राजनीतिक नहीं करते हैं, तो ये स्कूल के बदहाली को लेकर आपका क्या कहना है?
अपना हम्म, कोई राजनीति नहीं।
आप स्थानीय यहाँ के हैं।
मेरा कहना है कि यहाँ जो प्राइमरी स्कूल का जैसे बोलते थे पहले ब्रिटिश ज़माना में कि शिक्षा होते भी अनशिक्षित था बोल के बोल रहा था, लेकिन अभी शिक्षा होके भी अभी अनशिक्षित जैसे प्राइमरी स्कूल को रखा गया है।
रखा गया है। आज़ादी का 75वां वर्ष है, अमृत उत्सव पूरा देश मना रहा है और ये बदहाल पश्चिम बंगाल का ये आदिवासी बहुल क्षेत्र है। यहाँ ज़्यादातर आदिवासी समुदाय और गोरखा समुदाय के भी जो मतलब चाय बागानों में काम करने वाले वही बच्चे पढ़ते हैं।
हाँ, वही बच्चे लोग पढ़ते हैं जो बगान में खट के खाने वाला, उन्हीं को बच्चा, उन्हीं को बाल बच्चा पढ़ रहे हैं यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर और जिसके अंडर में आप प्राइमरी स्कूल स्कूल जो कुछ लोग ये हो रहा है तो उन लोग अपना खाली उल्टा सीधा करने का लिए खाली यहाँ स्कूल में आते हैं। ऐसे लगता है हम लोग को स्कूल को देख के कि अपना झोली भरने के लिए केवल आते हैं यहाँ पर, वो भी देखते हैं। जब हम लोग क्वेश्चन करते हैं उससे तो धूपगुड़ी से हम लोग ब्लॉक से ये किए हैं वो किए हैं, अभी एक सप्ताह के बाद में बन जाएगा। यही हम लोग माने इतना दिन से देखते आ रहे हैं, अभी तक देख रहे हैं।
पिछले दो सप्ताह पहले भी इस तरह का बात कहा गया और अभी तक दो सप्ताह बीत जा।
हाँ, ये अभी वही भी, अभी भी सुनने में आया कि दो सप्ताह हो रहा है देख के धूपगुड़ी से।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम तुलसी नाइक, चुनाभट्टी।
तो तुलसी नायक जी काफ़ी दुखी हैं, ये बचपन में इसी स्कूल में पढ़े हैं और इस स्कूल की स्थिति देखकर लोगों को यह कहने पर मजबूर होगा कि किस तरह के आज़ादी के अमृत उत्सव चुना भट्टी, ये चामूर्ची ग्राम पंचायत के चुना भट्टी के इस विद्यालय के बच्चे मनाएंगे और मना रहे हैं। यह काफ़ी सोचनीय विषय है। नाम है आपका?
मेरा नाम कुमार सिंह है।
अच्छा कुमार सिंह, आप इसी स्कूल से पढ़े हैं, तो अभी स्कूल की यह स्थिति देखकर क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ इसी स्कूल में दुख लगता है क्योंकि ये स्कूल में हम लोग पढ़े हैं तीस तीस साल आगे। तीस साल के बाद में हमने कोई डेवलप नहीं देखा है। जो भी डेवलप हुआ है वो मास्टर लोग के लिए बैठने के लिए डेवलप, लेकिन स्टूडेंट के लिए ना यहाँ बेंच है, ना ऊपर छत है, ना टॉयलेट है, ना मिड डे मील का खाना ठीक है। तो इसको देख देख के हम लोग भी परेशान हो गए। इसलिए हम लोग आज आज जो मीडिया का सहारा लिए है, ये इसके लिए लिए है।
क्या नाम है आपका?
संतोष गोप।
अच्छा, इस स्कूल की स्थिति पहले भी ऐसी थी कि कितने
पहले पहले जो जब हम लोग यहाँ पढ़ते थे उस समय बहुत अच्छा ही था, क्योंकि हम लोग यहाँ जितने भी हैं ज़्यादातर हम लोग प्राइमरी स्कूल के ही स्टूडेंट रह चुके हैं। उस समय इतना अच्छा था, टीचर लोग भी बीस बीस पच्चीस साल पहले ही, तो उस समय इतना अच्छा भी माहौल था और हम लोग को पढ़ने के लिए भी अच्छा लगता था।
20-25 साल पहले।
और ये जो अभी गंदगी हम लोग देख रहे हैं, ये सब तो हम लोग देख के बहुत बार हम लोग भी कंप्लेन किए हैं कि ऐसा है, कि ये सब में जो अभी हम लोग का खाना बच्चा लोग का देता है, बच्चा लोग का खाना मिलता है, उसमें भी बहुत हम लोग नाखुश है। बोलने से हम लोग का बहुत झगड़ा हो जाता है, लेकिन हम लोग बहुत बार बोले हैं कि ये खाना ये साफ नहीं मिल रहा है, बच्चा लोग का जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। ये लोग के लेके भी बोले हैं और जो छत उत के लेके भी बोले हैं। और पीछे एक टॉयलेट बना है, पीछे भी है, वो अभी बंद का बंद रहता है। उसका लिए भी हम लोग एक बार हम लोग का जितना ग्रुप था वो लोग मिल के लड़ाई किए थे कि यहाँ जो लेटरिन किए है, बाथरूम किए है, ये तो अच्छा जगह नहीं। और जो ये हम लोग का जो अभी दिखा है पहले लेटरिन रूम, ये जो है ये सब नहीं होता था। ये तो क्लासरूम हम लोग यहाँ पढ़ चुके हैं, ये पहले क्लासरूम था, लेकिन यहाँ बाथरूम बनाया गया।
क्लासरूम में ही बाथरूम बनाया गया।
तो ये कौन बनाया, किसका थ्रू से बनाया, हम लोग को भी पता नहीं। लेकिन ये हम लोग यहाँ क्लास शायद क्लास फोर था, शायद दो ठो टीचर आते थे, वो लोग भी अभी पता नहीं।
आपका शुभ नाम?
संतोष गोप, चुनाव ठीक है जी।
कहाँ के रहने वाले हैं? यहीं के। आशा करता हूँ कि इस खबर के बाद प्रशासनिक अधिकारी ज़रूर इस पर अमल करेंगे और जल्द से जल्द यहाँ भी इन बच्चों को अन्य जगहों के डेवलप स्कूल के तरह यहाँ भी इस ग्राउंड में बाउंड्री होगा और यहाँ के बच्चे भी एक स्वच्छ और सुंदर स्कूल में पढ़ेंगे। शायद ये कब तक होगा यह तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन अभी जो परिदृश्य हम लोगों ने देखा है यहाँ का, ये काफ़ी ही जर्जर स्थिति में ये स्कूल है, जीर्ण शीर्ण स्कूल है। कब इसका जीर्णोद्धार होगा यह पता नहीं। देखते रहिए NEI DOOARS NEWS, YouTube Facebook पर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने इलाके के महत्वपूर्ण खबरों से जुड़े रहिए। रमन कुमार झा, चामूर्ची ग्राम पंचायत, चुनाभट्टी प्राइमरी स्कूल से।